मंच पे उपस्तित कॉंग्रेस पार्टी के राष्ट्य अध्यक्ष युवाओं की धर्कन आदर्निय राहुल गांदी जी कॉंग्रेस के सभी वरिष्ट नेतागन पदाधिकारी गन हमारे महागडबंधन के साथ ही आदर्निय मान जी जी आदर्निय शरद यादर जी मुकेश साहनी जी जितने भी यहाँ नौजवान हमारे भाई हैं मीडिया के बंदू सब लोगों का सबसे पहले मैं आप लोगों को धन्यवाद देता हूँ और स्वागत करने का काम करता हूँ और मैं आदर्निय राहुल गांदी जी का भी बिहार की पावन धर्ती पर दिल से स्वागत करने का काम करता हूँ पिछले बार हम लोगोंने महागडबंधन की रैली की थी हम लोग सब लोग चाहते थे कि उस रैली में राहुल गांदी जी सामिल होकर के हम लोगों का होसला बुलंद करने का काम करें लेकिन इनके विदेश दोरे में जो इन्होंने मीटिंग विदेश में थी उस चलते ये पहले ही कारिकरम बन गया था उस वज़े से हमारे बीच नहीं आपाएं लेकिन मुझे खुशी है कि आज भले ही कांग्रेस पार्टी अपनी रैली करने का काम कर रही है लेकिन राहुल गांदी जी बिहार आकर के सभी लोगों गया जो उमीद थी कि राहुल गांदी जी आकरके बिहार के जवानों ko नौजवानों को सभी साथियों को मोधी जी के असलियत का उजागर करने का काम करेंगे हम लोग तो बिहार में रहते हैं मोधी जी से ज्यादा हम तो अनदीच चाचा जी पर ध्यान देते हैं कि हर बात में पर्टीमारते रहते हैं कि अभी लोग किया जवाद उनको जवाद दिया कि अलग अलग पार्टी भले है हमारी अनेकता में ये एकता है इसलिए हम लोगों ने महागट बंदन बनाने का काम किया अलग अलग रंग के लोग हैं और जिस प्रकार देश को मोदी जी ने बरबाद करने का काम किया है फार देने का काम किया है वालो ये कुर्टा अगर फट जाए तो हम तो सुई का काम करने का काम कर रहे हैं अलग-अलग रंग से अलग-अलग धागे से उस कुर्टे को सिलने का काम कर रहे ह कि 2014 में मोदी जी ने तो गंजों को भी कंगा बेचने का काम कर दिया था जिसका सर पे बाल नहीं था उसको भी कंगी बेच दिया था जितने गंजे थे वह पूछते थे मोदी जी हमारा तो बाल नहीं है तो हम कंगी किस काम का है तो मोदी जी बोलते थे अभी खरीद लो बाद में उगा देंगे उसी प्रकार से अच्छे दिन आएंगे नौ जवानों को हर साल दो करों रोजगार देने का काम करेंगे 15-15 लाक रुपए हर एक के खाते में देने का काम करेंगे आप सब लोगों को ठकने का काम किया और सबसे ज़ादा अगर सोतेला वेवार अगर मोदी जी ने करने का काम किया है तो हमारे बिहार के साथ करने का काम किया है आज जितने आप सब लोगों आप सब को मोदी जी से और हमारे पल्टू चाचा जी से बदला लेकर के रहना होगा इन लोगों ने बिहार की बोली लगाने का काम किया था मोदी जी ने आरा के ज सवाल लाग करोर रुपया दिया अरे मोदी जी कहां गया सवाल लाग करोर का पैकेज का अपने वादा किया था बिहार को विशेश राज का दर्जा देने की बात कही थी आखिर हमारा अधिकार कहां है अगर आप समझो कि बिहार को आप ठगने का काम किये हैं लेकिन आप एक बात और समझ लिजे बिहार के लोग उर्थी चिरिया को भी हल्दी लगाना जानने का काम करते हैं आप से कि जब लोग सवाल पूछते हैं लोग आप से जब आपने के वादों को गिनाते हैं कि आप पूरा कप करोगे तो अपने अलाइंस पार्टनर cbi, ed, income tax को आप पिछे लगा करके डराने का काम करते हैं धमकाने का काम करते हैं लेकिन मोदी जी यह मत भूलिये कि हम लोगों ने जिन्दिगी बार हमारे पिता ने गरीबों के लिए लड़ाई लड़े का काम किया शोशितों के लिए लड़ाई लड़े का काम किया आप भले ही CBID income tax लगा दोगे लेकिन जन्ता के दिलों में से लालू जी को नहीं निकाल पाओगे और लालू जीन के गीदर भबकी से ड़ने वाले नहीं हमारे पिता हमारे शेर है उसलिए आप सब लोगों को एक जूठो करके इस लड़ाई में आप लोगों को देश बचाने का काम करना है आप सब लोग जानते हैं कि मोदी जी ने कितना जूठ पर जूठ बोलने का काम किया मैं कहता हूँ मोदी जूठ बोलने के फैट्री है जूठ बोलने के होल्सेलर है और आरेसेज जो है वो उनका जो आप क्या कहते है आरेसेज जो है उनका रीटेलर है उसलिए इनके जुमलों से आप लोग बच्छने का काम कीजिये हम लोग सब लोग आज सब लोग राहूल गांधी जी हमशे जब सवाल पूचा जाता है कि आप राहूल गांधी जी में आप काबिलियत देखते हैं कि नहीं देखते हैं परदान मंतरी के लिए तो हम लोग सब लोग बोलते हैं कि राहुल गांदी जी में कोई कमी नहीं राहुल गांदी जी में योगिता है प्रधान मंतरी बनने की लेकिन कॉंग्रेस पार्टी सबसे बड़ी पार्टी है सबसे बड़ी पार्टी है और कॉंग्रेस की और आपकी सबसे ज़्यादा जिम्मधारी है कि और अपने सहीयोगियों को किस प्रकार से जोडने का काम कीजेगा किस प्रकार से साथ लेकर के चलने का आप काम कीजेगा इसलिए आपको बहुत आगे जो है देश के लिए आपको सेवा करने का काम करना है और हमारा बिहार जो है वो पिछड़ा राज है लोग बिमारू राज कहते हैं अगर आप प्रधान मंत्री बने तो हमारे बिहार पे विशेज ध्यान करकर के आप लोगों को, मौजवानों को, किसानों को, मजदीरों को जो उनका अधिकार बगता है वो आप दिलाने का काम किजिए बीजेपी के लोग सन्विदान को खतम करना चाहते हैं बाबा सहाब गोवलकर जो उनके गुरू हैं, बंच अफ फार्ट्स को लागू करना चाहते हैं आप लोग सब लोग अगर देश को बचाना है, अपने सन्विदान को बचाना है तो आप सब लोगों को मिल करके भाजपा को भगाने का काम करना है उसलिए जादा कुछ हम नहीं कहींगे, राहूल गांदी जी को बोलना है और भी हमारे वक्ता है, लेकिन हम इतना जरूर कहींगे कि आप सब लोग एक जुठोईए और इनके जुम्लों में आप लोग फसने का काम नहीं कीजेगा आखिर जब इनसे काम और वादे पूरे नहीं होते हैं तो फिर से ये लोग जो है दंगा फसाद करने का काम करते हैं आप सब लोग सचेत रहिएगा, सावधानी बढ़क्वे का काम कीजेगा ये किसी के बाप का देश ते ये जो हम लोगों को पाकिस्तान भेजने का काम करे गिरी राज सिंग हर बाद पर पाकिस्तान भेजने का काम करते हैं उसलिए आप सब लोग सचेत रहिए, एक चुटकुला चलता है राम जी और सीता मईया सुर्ग में बैठे थे राम जी को हिचकी आती है, सीता मईया पूछती है क्या हुआ प्रभू राम जी कहते हैं कि लगता है, चुनाव पास में है, बीजेपी याद कर रही है उसलिए आप लोग साधानी बढ़कने का काम कीजेगा दंगा फसाट और अगर संप्रदायक ता, अगर संप्रदायक शक्ती अगर मदबूत होती है तो आप लोग उनको तोर दे का काम कीजेगा जादा कुछ ना कह करके, हम लोग भिषार का आगे हम लोग यात्रा करने का काम कर रहे हैं और उस यात्रा का नाम है बेरोजगारी हटाओ आरक्षन बढ़ाओ इस नारे के साथ इस नारे के साथ हम लोग जो हैं गरीबों को सोचितों को, वंचितों को समाजिक नियाए के लिए जागरू करने का काम करेंगे उसलिए हम सब लोगों को पुरा दिल से बनाई देते हैं विशेश तोर पे राहूल गांधी जी का देते हैं और अपनी बाप को यही समाथ करते हैं जय है बहुत बहुत धन्यवाद जत्वी जी हम बहुत कहना भूल गया कि इस रैली के लिए इनके पिता जी पिहार के जाने माने नेता आदर ने लालू जी ने भी इस रैली के लिए